Hello everyone, I welcome in this video. आज हम लोग unit third multiples and factors इसका worksheet 6 बनाएंगे। ओके, worksheet 6 में है find the common factors in each case, means हर एक केस में को कॉमन फैक्टर फाइंड आउट करना है। तो कैसे हम कॉमन फैक्टर को फाइंड आउट करेंगे ये हम लोग सीखेंगे। ओके, तो बने रहिए मेरे साथ इस video में और समझिए कैसे हम लोग कॉमन फैक्टर को निकालते हैं। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, आ, पहले factors को हम लिखेंगे। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, 10 एंड 15, इसका हम लोग क्या लिखेंगे, factors. तो factors हम कैसे लिखेंगे, तो factors मीन्स कौन कौन नंबर से ये कट जाएगा। Okay, number by which 10 is divisible. तो फर्स्ट तो 1 से डिविजिबल होगा, 1 सभी का फैक्टर होता है, ये हमको लर्न रखना है। इसके बाद 2 से भी डिविजिबल होगा। ओके, तो 2 is the factor of 10। इस तरह से हम आगे देखेंगे तो 3 से नहीं डिवाइड होगा, 4 से भी डिवाइड नहीं होगा, 5 से डिवाइड होगा। ओके, तो 5 is a factor of 10। इसी तरह से मैं 6 से डिवाइड नहीं हो रहा है, 7 से भी डिवाइड नहीं हो रहा है, 8 से नहीं, 9 से नहीं, अब सीधा आपको 10 से डिवाइड होगा। ओके, तो ये मैंने क्या किया, factors लिख लिया है कि इसका 10 का। नेक्स्ट है मेरा factors ऑफ 15। 1, 1 जितना भी इंटीजर्स है, जितना भी नंबर है, सभी का फैक्टर होता है 1। ओके, फिर 15 किससे डिवाइड होगा, 2 से तो डिवाइड नहीं होगा, 3 से डिवाइड हो जाएगा। ओके, तो 3 लिखे। फिर आपका किससे डिवाइड होगा ये 15, 4 से नहीं होगा, 5 से डिवाइड हो जाएगा, तो 5 लिखे। और इस तरह से 6 से डिवाइड होगा नहीं, फिर 7 नहीं, तो आप देख रहे हो कि डायरेक्ट आपको 15 से डिवाइड हो रहा है। ओके, तो हम लोग factors लिख, लिख सकते हैं बहुत ही आसानी से। और factors लिखने के बाद कॉमन factors को लिखना है। कॉमन मीन्स क्या हो रहा है, जो दोनों में हमको मैच कर गया। ये देखिए कॉमन, कॉमन मीन्स दोनों में जो मैच किया हुआ है। तो क्या है, पहला तो 1 मैच किया, ओके, और दूसरा क्या मैच किया, 5 मैच किया, समझ गए। और कुछ कॉमन है नहीं है कॉमन, तो जो कॉमन फैक्टर है उसको हम यहाँ पे नोट करेंगे। यहाँ पे नोट कर दिए तो क्या मेरा आंसर आ गया, 1 एंड 5, ये हो गया common factor. Okay, in the same way हम लोग क्वेश्चन नंबर बी को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर बी में देखिए क्या है अपना, 5, 10 एंड 25। तो 5 का क्या फैक्टर होगा, फर्स्ट 1 तुमको लिखना है, 2, 3, 4 ये किसी से नहीं कटेगा, केवल 1 और 5, यानी कि एक 1 से डिवाइड होगा और फाइव से डिवाइड होगा। कौन? फाइव। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेन। तो टेन किससे डिवाइड होगा? देखिए टेन के लिए हम लोगों ने लिख लिया है, क्या होगा? वन से डिवाइड हो रहा है, टू से हो रहा है, फाइव से हो रहा है और टेन से अपने आप से डिवाइड होगा। जो भी नंबर है वो अपने आप से डिवाइड हो जाता है। फिर factors हम लिखेंगे ट्वेंटी फाइव का, तो वन से डिवाइड होगा, टू से नहीं होगा, थ्री से नहीं, फोर से नहीं, फाइव से डिवाइड होगा। ओके, सिक्स सेवन और किसी से डिवाइड होगा नहीं, और किसी से डिवाइड नहीं होगा, ये सीधा अपने आप से डिवाइड होगा ट्वेंटी फाइव से। ओके, चलिए अब हम क्या करते हैं ना, कॉमन कॉमन इसमें से जो है उसको हम इन सर्कल करते हैं। तो वन मेरा पहला, देखिए वन कॉमन हो रहा है और टू कॉमन है नहीं, फाइव कॉमन है। ये देखिए फाइव मेरा कॉमन है, मतलब तीनों में मैच करना चाहिए। तो अब जो कॉमन फैक्टर है उसको मैं यहाँ लिखता हूँ। तो common factors of five, ten and twenty five, ये हो गया मेरा वन और कॉमा फाइव। ओके, ट्वेल्व और एटीन। ओके, इसका हम लोग फैक्टर निकालेंगे। तो factors देखिए, मैंने ट्वेल्व के फैक्टर को मैंने लिखा, फिर एटीन के क्या क्या factors होंगे। एटीन किससे डिविजिबल होगा? तो वन से डिविजिबल होगा, टू से डिविजिबल होगा, थ्री से भी होगा, फोर से, फोर से नहीं होगा, फाइव से, सिक्स से डिविजिबल होगा, सेवन एट नाइन, नाइन से डिविजिबल होगा, टेन, उसके बाद किसी से डिविजिबल नहीं होगा, सीधा एटीन से डिविजिबल होगा। ओके, तो इस तरह से फिर हम कॉमन फैक्टर को निकालेंगे। तो क्या क्या कॉमन है? वन वन टू, टू दोनों में है, थ्री भी है दोनों में, ओके, और सिक्स, सिक्स भी है दोनों में, और कुछ है नहीं है। तो जो कॉमन है उसको हम लिख देते हैं वन टू थ्री सिक्स, जो जो दोनों में मैच किया मैं उसको नोट कर दिया। ये क्या हो गया? कॉमन factors किसके हो गए? एटीन के। ओके, कॉमन मीन्स जो दोनों में मैच कर जाता है। इसी तरह से हम आगे बात करते हैं ट्वेंटी वन की। तो ट्वेंटी वन के क्या क्या factors होंगे, मतलब कौन कौन से नंबर से कैंसिल होगा, कौन कौन से नंबर से डिवाइड होगा ट्वेंटी वन। तो पहला वन से तो डिवाइड सब होता है, टू से नहीं होगा, थ्री से होगा, यस, फोर फाइव सिक्स सेवन नहीं, जस्ट सेवन से डिवाइड होगा। इसके बाद किससे डिवाइड होगा? नहीं, अपने आप से डिवाइड होगा। ओके, इसी तरह से factors हम थर्टी का लिखेंगे। तो पहला वन, फिर टू, थ्री, फोर नहीं, five, six, seven, eight, nine, ten, ten and then fifteen and then thirty. Okay, अब इसमें से क्या कॉमन है? तो वन कॉमन है दोनों में, टू नहीं है, थ्री है, और क्या है, और कुछ है नहीं है, कुछ भी कॉमन नहीं है। तो जो कॉमन है उसको हम लिखेंगे। ये क्या होगा? कॉमन factors होंगे किसके? इस तरह से कॉमन फैक्टर निकल गए किसके? ट्वेंटी वन के और थर्टी के। ओके, इसी तरह से हम नेक्स्ट क्वेश्चन को बनाएंगे। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है nine, twenty four and twenty seven.
फर्स्ट में होगा वन। ओके, वन सभी का फैक्टर होता है। इसके बाद टू की बात करें तो टू से नाइन डिवाइड नहीं होगा, क्योंकि नाइन क्या है मेरा एक ऑड नंबर है। जो भी ऑड नंबर होगा वो मेरा टू से डिवाइड नहीं होता है। ओके, तो जो इवन नंबर होते हैं, इवन नंबर्स, वही केवल हमारे टू से डिवाइड होंगे। ओके, डिवाइड होंगे, किससे डिवाइड होंगे? टू से डिवाइड होंगे। कौन? इवन नंबर। और जो ऑड नंबर होते हैं वो टू से डिवाइड नहीं होते, तो ये टू से डिवाइड नहीं होगा। इस तरह से थ्री से डिवाइड होगा, जी थ्री से डिवाइड होगा। कैसे चेक करेंगे कि डिवाइड हो रहा है कि नहीं, तो उसके टेबल में वो आएगा। आप चेक टेब थ्री का टेबल्स को आप पढ़िए, आपको नाइन मिल जाएगा। मीन्स थ्री के टेबल में ये आ रहा है और बस अब नाइन के टेबल में आएगा। फिर ट्वेंटी फोर का factors लिखना है तो वन होगा। इसके बाद टू, टू के टेबल में आएगा, टू से ये डिवाइड हो जाएगा क्योंकि ये इवन नंबर है। ओके, फिर थ्री से, थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा, थ्री के टेबल में ट्वेंटी फोर आ रहा है। फिर फोर, फोर से भी डिवाइड होगा, फाइव से नहीं होगा, सिक्स से डिवाइड होगा, सिक्स के टेबल में ट्वेंटी फोर आ रहा है। और इसके बाद आप बात करें सेवन से नहीं होगा, एट, एट से हो जाएगा। कितना टाइम से डिवाइड होगा एट से? आप देखिए ट्वेंटी फोर को अगर डिवाइड करते हैं हम लोग एट से तो ये थ्री टाइम्स में चला जाता है। ओके, इसका मतलब क्या हुआ, ये एट से डिवाइड हो रहा है, तो एट क्या है मेरा एक फैक्टर हो गया, किसका, ट्वेंटी फोर का। इसके बाद ट्वेल्व होगा, फिर डायरेक्ट ट्वेंटी फोर होगा। फिर ट्वेंटी सेवन का फैक्टर वन है, टू नहीं होगा, क्यों? चूँकि ये ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर जो होता है टू से डिवाइड नहीं होता है, तो ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा, थ्री के टेबल में आता है ट्वेंटी सेवन। फिर आप बात करेंगे तो फोर नहीं होगा, फाइव नहीं होगा, six seven eight nine, nine के टेबल में आएगा। ओके, फिर ट्वेंटी इलेवन टेन इलेवन इसके टेबल में नहीं आ रहा है, फिर किसके टेबल में आ रहा है ये, तो ये किसी और के टेबल में नहीं आ रहा है, ये सीधा ट्वेंटी सेवन के ही टेबल में आएगा। ओके, अब देखिए कॉमन factors क्या क्या है यहाँ पे, तो वन तो सभी में कॉमन है, वन को तो पहले हम लोग सर्कल करेंगे, उसके बाद थ्री, थ्री का देखिए दोनों है, और फिर नाइन, नाइन है, नाइन तो आपको इसमें मैच कर रहा है, इसमें मैच कर रहा है, बट इसमें मैच नहीं कर रहा है। ओके, तो हम इसको नहीं लिख सकते हैं। फिर हम देखेंगे क्या, ट्वेंटी सेवन तो यहाँ पर है और इधर कहीं है ही नहीं। ओके, तो अब क्या बच गया, जो मेरा आ गया उसको हम लिख देते हैं वन तो पहले कॉमन हो गया है और थ्री मेरा कॉमन हो गया है, तो दो ही फैक्टर था वन और थ्री जो तीनों में कॉमन था। ओके, नाइन में भी, ट्वेंटी फोर में भी, ट्वेंटी सेवन में भी, तीनों में कॉमन था वो वन और थ्री। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे एफ नंबर की ओर। ओके, तो एफ नंबर में अपना क्या है, 14, 17 एंड 22। तो इसके factors को नोट करना है। तो 14 कौन कौन सा नंबर के टेबल में आता है, तो पहला 1 होगा, 2 होगा और 3 नहीं होगा, 4 5 6 7, 7 के टेबल में आ रहा है। इसके बाद डायरेक्ट 14 के टेबल में आएगा। फिर twenty seven, sorry seventeen, seventeen one से कट रहा है और किसी से नहीं कटेगा, ये प्राइम नंबर है, अपने आप से ही कटेगा। और फिर 22 की बात करें तो 1 से कटने वाला है, 2 से डिवाइड होगा, 3 से डिवाइड नहीं होगा, 4 से, 5 से, 6 से डिवाइड नहीं है, ये सीधा 11 से डिवाइड होगा। उसके बाद फिर आगे ये अपने आप से डिवाइड होगा। अब क्या कॉमन है, तो इसमें हम देख रहे हैं केवल 1 कॉमन है जो तीनों में आ रहा है, तो कॉमन फैक्टर क्या हो गया इसका, 1 हो गया। ओके, और फर्स्ट क्वेश्चन तो हम लोग सारे बना लिए हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चंस बच जा रहे हैं हमारे, वो हम नेक्स्ट video में बनाएंगे। उसका लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आई बटन को क्लिक कीजिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। ओके, तो I hope this video will helpful for you. So please subscribe my channel and also press the bell icon for upcoming videos, and also please like this video, share with others. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.